जालोर में करसी विबाग ने किसानों की सुविदा के लिए मिट्टी की जांच के लिए प्रयोग सालाओं पर लाखों का बजट खर्च करके भले इसे बना दी गई हो लेकिन यहां पर किसी भी परकार की अभी तक कई सालों बाद भी मिट्टी की जांच शुरू नहीं हुई जिससे किसानों को सुविदा भी नहीं मिली और जो सरकार का बजट था लाखों का वो भी पूरी तरह खराब हो गया आप देख पा रहे होंगे अभी हम मौजूद है सा से विबाग की और से यहां बनाई गई थी लाखों का भवन बनाया गया बजट खर्च किया मशीने लगाई गई लेकिन कभी यहां पे करमचारियों की पोस्टिंग नहीं हुई और उसके चलते अब तो भवन भी क्योंकि कहीं साल हो चुके हैं पांच से साल जिससे अब तो खराब हो चुकी है धूल भाक रही है और सरकार के लाखों का बजट जो पूरी तरह खराब हो गया और सरकार को चुना लग गया लेकिन इसके वाबजूद भी जिस तरीके से कस्री विबाग को गंबिरता दिखानी चाहिए थी वो गंबिरता दिखाने पाए और आखिरकार ये जो किसानों को सुईदा देने के जो वादे और जो योजना बनाई गई थी प्रयोग साला जो मिट्टी के जांच की वो पूरी तरह फैल हो गई और उपकन मुख्यालों पर उसके जो हाल हैं वो आप देख पारे होंगे कि भवन भी जजर जर हो गया है और यहां जो खड़ा करना किसानों की सुविदा के लिए और उसके वाब जूद भी कुछ नहीं हो पाया मेरे साथ कर्शी विबाग के अधिकारी कुछ करमचारी मौजूद है जो यहां रहते हैं रखवाली करने के लिए लेकिन इसका यूज नहीं हो पारा है आप किस पोस्ट पे हैं औ पद रिक्त होने की वज़े से यह बंद है यारो की जैसे यहां न्यूगती होती है तो यह चलू अवस्ता में आ सकती है यहारो की पद रिक्त होने के कारण पूरे जालोर में तीन लेव है एक तो प्रोपर जालोर में है एक बीनमाल में है एक सांचोर में सांचोर बीनमाल दोनों की बंद है जालोर की चलूए वहां क्योंकि एरो पोस्टेड होने के बाद ही एरो इस पर काम कर पाते बागी जाच कराना संभव नहीं है में रिखवाली करने मैं परती है तो रखवाली जरूर की जाती है लेकिन यहां आज आ शकता है कि बड़ी लापरव यह कर्शिक विबाग कि जो किसानों को सुएदा मिलनी से उसके जो खेद की जो मिट्टी है उसका पता लगा जाए कि वो कितनी कॉलेटी की है किस तरीके की और उसमें क्या पैदावार की जा सकती है लेकिन ये जो सुईदा किसानों को मुलनी चाहिए थी वो मिलनी पाई और अब जो ये भवन है वो धूल फाक रहे हैं जरजर हो ग सब्सक्राइब कर कदम उठाएंगे ताकि ये वापिस सुचारू रूरूप से चल सके और किसानों को इसका फायदा मिल सके कैमरामिन विश्णू के साथ लोना राम फस्ट इंडिया न्यूज जालो